नमस्कार, भारतवाणी से मैं कविता प्रस्तुत हूँ। राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त रचित उनके प्रथम प्रतिनिधि खंडकाव्य भारत भारती की बावनवीं कड़ी लेकर। गुप्त जी के वर्तमान के पटल पर हम देख रहे हैं भारत का अधोपतन। वो काला पृष्ठ हमारे इतिहास का, जिसे देखकर किसी को भी यह विश्वास नहीं होता कि यही भारत कभी विश्व सभ्यता का सिरमौर था। जो भारत वसुधैव कुटुंबकम का, सर्वे भवन्तु सुखिनः का आशीर्वाद विश्व को दिया करता था, शांति दूत बनकर। उसी भारत का हर घर, हर गृह, हर कुटुंब जूझ रहा था गृह कलह के राक्षस से। आइए जानते हैं कि गृह कलह और व्यभिचार के इस वर्णन के पीछे गुप्त जी का क्या मंतव्य है। बहुत ज़िम्मेदारी है हम सब पर, आने वाली पीढ़ियों पर, जिससे कि उनके भविष्य पर इस कालिमा की छाया न पड़े। बहुत ही दुखद अध्याय है ये हमारे इतिहास का, लेकिन आवश्यक है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज की कड़ी। इस गृह कलह के अर्थ भारत भूमि रणचंडी बनी, जीवन अशांति अपूर्ण सबके दीन हो अथवा धनी। जब यह दशा है गेह की, क्या बात बाहर की कहें, है कौन सहृदय जन न जिसके अब यहाँ आँसू बहें। इस गृह कलह के अर्थ भारत भूमि रणचंडी बनी, जीवन अशांति प्रपूर्ण सबके दीन हो अथवा धनी। वास्तव में हर घर ही वो इकाई है जिसके जुड़ने से समाज बनता है, देश बनता है, विश्व बनता है, और गृह कलह घर को घर नहीं रहने देता। होम स्वीट होम धर्मशाला बन जाता है, शरणार्थी शिविर जैसा, या फिर द्वंद्व का, युद्ध का अखाड़ा बन जाता है। विदेशी संस्कृति के प्रभाव तले और उचित संस्कारों के अभाव के कारण वैचारिक मतभेद बढ़ रहे थे। बाप बेटे में, पति पत्नी में, मित्रों में, संबंधियों में, पड़ोसियों में। निर्धन के घर भी क्लेश थी और धनवान के घर भी क्लेश। भारत भूमि रणचंडी का रूप धारण कर चुकी थी। चारों ओर अशांति ही अशांति व्याप्त थी।
जब यह दशा है गेह की, क्या बात बाहर की कहें, है कौन सहृदय जन न जिसके अब यहाँ आंसू बहें। गेह अर्थात गृह, घर। तो घर वो स्थान होता है जिसकी नींव आपसी प्रेम, विश्वास, सम्मान पर टिकी होती है, जहाँ सबके विचारों का सम्मान होना चाहिए, सबकी बात सुनी समझी जानी चाहिए और शांति से हल निकाला जाना चाहिए। लेकिन जब घर में ही यह आपसी सौहार्द संभव नहीं हो पा रहा था तो फिर समाज में, देश में कैसे संभव हो सकता था। सहृदय अर्थात कोमल चित्त वाले, दया भाव वाले, तो ऐसे लोग तो केवल आंसू बहाकर ही रह जाते हैं, क्योंकि जो कठोर हैं, दुर्बुद्धि हैं, दुष्ट हैं, उनके मन में तो न किसी की भावनाओं का सम्मान होता है, न किसी के आंसुओं की कद्र। उद्दंड उग्र अनैक्य ने क्षय कर दिया है क्षेम का, विद्वेष ने पद हर लिया है आज पावन प्रेम का। ईर्ष्या हमारे चित्त से क्षण मात्र भी हटती नहीं, दो भाइयों में भी परस्पर अब यहाँ पटती नहीं। उद्दंड उग्र अनैक्य ने क्षय कर दिया है क्षेम का, विद्वेष ने पद हर लिया है आज पावन प्रेम का। उद्दंड वो होता है जिसे दंड का भय नहीं होता और अनुचित व मनमाना आचरण करता है, दुष्ट, स्वेच्छाचारी, अक्खड़ किस्म का। तो ऐसे उद्दंड, उग्र, भयानक, आतताई, वायलेंट किस्म के लोगों ने जो देश की एकता को हानि पहुंचाई थी, उससे उबर पाना बहुत कठिन प्रतीत हो रहा था। सामाजिक एकता टूट रही थी और फूट की नीति ने अनैक्य यानी अनेकता को स्थान दे दिया था समाज में। उस भारत में जहाँ कभी हर धर्म, हर संप्रदाय, जाति, वर्ण, व्यवसाय का हर व्यक्ति सौहार्द के साथ रहता था। क्षेम का क्षय यानी सुख का, कुशल मंगल का, सुव्यवस्था का ह्रास हो रहा था, अभाव हो रहा था, असुरक्षा बढ़ रही थी चारों ओर। पावन अर्थात पवित्रता से जुड़े आपसी संबंधों में द्वेष विद्वेष का प्रवेश हो रहा था। ईर्ष्या हमारे चित्त से क्षण मात्र भी हटती नहीं, दो भाइयों में भी परस्पर अब यहाँ पटती नहीं। एक दूसरे से ईर्ष्या करना तो मानो सामान्य सी बात हो गई थी। ज़रा सा किसी की खुशी, चाहे वो परिवारजन की ही क्यों ना हो, बर्दाश्त नहीं होती थी किसी से।
अधिक दूर जाने की तो कोई आवश्यकता ही नहीं है। भाई भाई में भी परस्पर बिल्कुल नहीं पटती थी। विरला ही कोई परिवार था जो अपनी एकता और प्रेम को सुरक्षित रखे हुए था, गृह-कलह से, कुदृष्टि से बचाए रखे था अपने परिवार को। इस गृह-कलह से ही कि जिसकी नींव है अविचार की, निंदित कदाचित है प्रथा अब सम्मिलित परिवार की। पारस्परिक सौहार्द अपना अन्यथा अश्रांत था, सुवसुधैव कुटुंबकम सिद्धांत यह एकांत था। इस गृह-कलह से ही कि जिसकी नींव है अविचार की, निंदित कदाचित है प्रथा अब सम्मिलित परिवार की। तो गृह-कलह का मूल कारण है अविचार, यानी बिना सोचे समझे कुछ भी निर्णय लेना, आपसी मतभेद सब तभी पैदा होते हैं जब एक दूसरे के दृष्टिकोण को हम समझना नहीं चाहते और केवल अपनी इच्छा ही सब पर थोपना चाहते हैं। यही सबसे बड़ा कारण है सम्मिलित परिवारों के टूटने का। एक दूसरे को फूटी आंख न सुहाना और फिर एक छत के नीचे रहना कलह के अलावा किसी और वृत्ति को जन्म नहीं दे सकता। इसीलिए धीरे धीरे एकल परिवार पनपने लगे और सम्मिलित परिवार निंदा का विषय बनने लगे, टूटने लगे। पारस्परिक सौहार्द अपना अन्यथा अश्रांत था, हाँ सो वसुधैव कुटुंबकम सिद्धांत यह एकांत था। ये वही भारत है जहाँ कभी पारस्परिक सौहार्द घटता नहीं था, निरंतर अश्रांत अथक विश्राम रहित बढ़ता ही रहता था। घर की, समाज की कोई चार दीवारी नहीं थी, कोई बंटवारा नहीं था। पूरा का पूरा गांव मोहल्ला एकजुट हो सभी पारिवारिक उत्सव साथ मनाया करते थे। पूरी की पूरी वसुधा, संपूर्ण धरती, संपूर्ण विश्व उनके लिए कुटुंब के समान था। अटल विश्वास था हमें इस सिद्धांत पर, वसुधैव कुटुंबकम। किंतु समय इतना बदल गया था कि वसुधा तो क्या, अपने छोटे से परिवार में भी एक कुटुंब के समान प्रेम भाव से रहना असंभव सी बात लगती थी। व्यभिचार ऐसा बढ़ रहा है, देख लो चाहे जहां, जैसा शहर अनुरूप उसके एक चकला है वहां। जाकर जहां हम धर्म धन खोते सदैव सहर्ष हैं, होते पतित कंगाल रोगी सैकड़ों प्रतिवर्ष हैं।
व्यभिचार ऐसा बढ़ रहा है, देख लो चाहे जहाँ, जैसा शहर अनुरूप उसके एक चकला है वहाँ। परिवारों का टूटना ही व्यभिचार का भी मुख्य कारण बन गया था। निकृष्ट आचरण, दुराचार, दुष्कर्म, अनुचित यौन संबंध, एडल्ट्री समाज में धीरे धीरे बड़ा ही विकराल रूप ले रही थी। सरल लगने वाला, क्षणिक सुखानुभूति देने वाला यह मार्ग वास्तव में पृथ्वी पर नरकवास के समान ही था। छोटे बड़े चकले, वेश्याओं के अड्डे शहरों में होना तो एक आम बात होने लगी थी और यहाँ तक कि इनका होना कोई अपराध नहीं रह गया था, अपितु अधिकार हो गया था। जाकर जहाँ हम धर्म धन खोते सदैव सहर्ष हैं, होते पतित कंगाल रोगी सैकड़ों प्रतिवर्ष हैं। तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता की आड़ में एक ऐसा रोग पनपने लगा था समाज में, जिससे ग्रसित हो कीड़े मकोड़े सा हो गया था इंसान, पतित कंगाल रोगी के समान। धर्म के हनन, धन के अपव्यय और सुख शांति के ह्रास के कारण समाज की, पारिवारिक इकाई की, देश की रीढ़ की हड्डी चरमरा रही थी। प्रतिवर्ष इस व्यभिचार का आंकड़ा बढ़ चढ़कर अधिक से अधिक लोगों को अपनी चपेट में लेकर देश को एक नैतिक पतन की ओर धकेल रहा था। वह कौन धन है दुर्व्यसन में हम जिसे खोते नहीं, उत्सव हमारे वार वधुओं के बिना होते नहीं। सर्वत्र डोंडी पिट रही है अब उन्हीं के नाम की, मानो अधिष्ठात्री वही है अब यहाँ शुभ काम की। वह कौन धन है दुर्व्यसन में हम जिसे खोते नहीं, उत्सव हमारे वार वधुओं के बिना होते नहीं। दुर्व्यसन के रहते असंभव था भारतीय समाज में समृद्धि, सुख, शांति व सौहार्द का होना। नैतिक पतन का भागी भला शौर्य की, वीरता की, स्वाभिमान की परिभाषा क्या जाने। व्यसन की इतनी अति हो गई थी कि अब उत्सवों में घर की ब्याहता वधू का स्थान वार वधुओं को दिया जा रहा था। कोई उत्सव इन नर्तकियों, वेश्याओं, गणिकाओं, लोकांगनाओं के बिना संपन्न ही नहीं होता था। धन का, चरित्र का, समाज में सम्मान पूर्वक स्थान का हर तरह से हनन ही हनन था।
सर्वत्र डोंडी पिट रही है अब उन्हीं के नाम की, मानो अधिष्ठात्री वही है अब यहाँ शुभ काम की। उन्हीं का बोलबाला था वार वधुओं का समाज में, उन्हीं की डोंडी पिट रही थी चारों ओर, उन्हीं के नाम की मुनादी डुगडुगी बज रही थी हर गली मोहल्ले में। हर शुभ कार्य की अधिष्ठात्री थी अब वो, यही धन लोलुप वार वधुएँ। और सहर्ष उन पर धन लौटाने को तैयार था हमारे समाज का लगभग हर वर्ग। जिस समाज में प्रेम व्यापार बन जाए, पारिवारिक संबंध बिकाऊ हो जाए, उस समाज के हित की कोई संभावना नहीं। था शेष लिखने के लिए क्या इस अभागे को यही, भगवान भारतवर्ष की कैसी अधोगति हो रही। यदि अंत हो जाता हमारा त्यागते ही शील के, तो आज टीके तो न लगते आर्य कुल को नील के। था शेष लिखने के लिए क्या इस अभागे को यही, भगवान भारतवर्ष की कैसी अधोगति हो रही। गुप्त जी को बहुत खेद है, दुखी हैं अपने दुर्भाग्य पर कि उनकी लेखनी के भाग्य में भारत के पतन की गाथा लिखना नियत है, मानो श्राप है उनकी लेखनी को ये। लेकिन जब बीड़ा उठाया है उन्होंने तो कर्तव्य को अधूरा भी नहीं छोड़ सकते। पाठकों के प्रति अन्याय और इतिहास के प्रति पक्षपात भी नहीं करना चाहते हैं वे। उसके सफलता के शिखर तक पहुँचने की यात्रा कहना यदि आवश्यक है तो अपने भीतर का सोया स्वाभिमान जगाने के लिए भारत के पतन की चरमोत्कर्ष से उतराई की कहानी कहना भी उतना ही आवश्यक है। भूला हुआ, भटका हुआ पथ भ्रष्ट यदि सही मार्ग पर चल दे और घर लौट आए तो इसमें ही उनकी लेखनी की सफलता होगी, जो उन्हें आज अभिशाप लग रहा है, शायद भविष्य में वो वरदान सिद्ध हो जाए। यदि अंत हो जाता हमारा त्यागते ही शील के, तो आज टीके तो न लगते आर्य कुल को नील के। गुप्त जी सोच रहे हैं कि प्रकृति ने ही यदि कुछ ऐसा नियम बना दिया होता, कुछ ऐसा दंड नियत कर दिया होता व्यभिचारियों के लिए कि चरित्र को त्यागते ही दुष्कर्म की इच्छा अथवा दुर्भावना हृदय में आते ही उस मनुष्य का स्वतः ही अंत हो जाता, तो आज आर्य कुल को यूँ नील के टीके न लगते, अर्थात बदनामी का, कलंक का दाग न लगता भारत के मस्तक पर। इस प्रकार भारत की शुचि संस्कृति को रुसवाई न झेलनी पड़ती।
आज मलिनता का आवरण ढके हुए है हमारे पवित्र संस्कारों को। गुप्त जी का इस विषय पर लिखने का यही आशय है कि ज्ञान हो, बोध हो हमें समस्या का और ढूंढ सके हम मिलकर निदान उसका। और वो निदान निहित है हमारे अपने ग्रंथों में, हमारे आर्यवर्त के स्वर्णिम अतीत में, हमारी संस्कृति में, हमारे संस्कारों में। हावे तपोधन ऋषि कहाँ, संतान उनकी हम कहाँ, थी पुण्य भूमि प्रसिद्ध जो, हा आज ऐसा अघ वहाँ। बस दीप से कज्जल सदृश निज पूर्वजों से हम हुए, वे लोक में आलोक थे पर हम निविड़तर तम हुए। वे लोक में आलोक थे पर हम निविड़तर तम हुए। हावे तपोधन ऋषि कहाँ, संतान हम उनकी कहाँ, थी पुण्य भूमि प्रसिद्ध जो, हा आज ऐसा अघ वहाँ। स्मरण हो रहा है उन्हें प्राचीन काल के उन तपोधन ऋषियों का, अपने तप के धन से जिन्होंने भारत भूमि को पुण्य भूमि बनाया, विश्व गुरु बनाया, ज्ञान का प्रकाश चारों दिशाओं में फैलाया। और अब उनकी संतान हम कहाँ से कहाँ आ गए हैं, उस पुण्य भूमि को भर दिया है अपने पाप कर्मों से। बस दीप से कज्जल सदृश निज पूर्वजों से हम हुए, वे लोक में आलोक थे पर हम निविड़तर तम हुए। उन पूर्वजों से जो दीप बनकर जलते रहे, विश्व को अपने ज्ञान से प्रकाशित करते रहे, हमने क्या ग्रहण किया? जलते दीपक से हमने प्रकाश देना नहीं सीखा, बल्कि उसके धुएँ की कालिख के काजल को अपना लिया, उसकी कालिमा मात्र बनकर रह गए हम। जो संपूर्ण लोक के आलोक थे, सूर्य समान ऊर्जा के स्रोत थे, और हम उसके विपरीत निविड़तर तम हो गए, अर्थात घना घोर अंधकार। निविड़ यानी घना सघन, तो ऐसा घोर गंभीर घना अंधकार जिसकी परत दर परत के भीतर हमारा अस्तित्व, हमारी भारतीयता विलीन होती जा रही थी। बहुत कठिन है इस आवरण को हटाकर उस ज्योतिपुंज को बाहर निकालना, भारत की मलिन धूमिल छवि को निखारना, किंतु हमें ये करना होगा। यही कर्तृत्व है हर भारतीय का, प्राप्त कर्म है उसका। इस जन्मभूमि में पैदा होते ही हम पर यह दायित्व स्वतः ही आ गया है और संचित कर्मों की तरह हम इससे अवगत न हो ऐसा भी नहीं है। हम सब भली भांति जानते हैं कि राष्ट्र सर्वोपरि है और उसे वहीं उसके सर्वोच्च स्थान पर पहुंचाना हमारा कर्म है।
आइए मिलकर यह शपथ लें, पुनरावलोकन करें अपने भूत का, जागृत हों वर्तमान के प्रति और प्रयत्नरत हो जाएं भारत के स्वर्णिम भविष्य के प्रति। तो आज इस कड़ी को यहीं समाप्त करती हूँ। शीघ्र लौटूंगी अगली कड़ी के साथ। प्रतीक्षा कीजिए, सुनते रहिए, बांटते रहिए अपने मित्रों संबंधियों के साथ। सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए यदि नहीं किया है तो। और सदा की तरह एक बार चलने से पहले आज पढ़े सातों पदों को दोहरा लेते हैं। इस गृह-कलह के अर्थ भारत भूमि रणचंडी बनी, जीवन अशांति अपूर्ण सबके दीन हो अथवा धनी। जब यह दशा है गेह की क्या बात बाहर की कहें, है कौन सहृदय जन न जिसके अब यहाँ आंसू बहें। उद्दंड उग्र अनैक्य ने क्षय कर दिया है क्षेम का, विद्वेष ने पद हर लिया है आज पावन प्रेम का। ईर्ष्या हमारे चित्त से क्षण मात्र भी हटती नहीं, दो भाइयों में भी परस्पर अब यहाँ पटती नहीं। इस गृह-कलह से ही कि जिसकी नींव है अविचार की, निंदित कदाचित है प्रथा अब सम्मिलित परिवार की। पारस्परिक सौहार्द अपना अन्यथा अश्रांत था, हाँ सुवसुधैव कुटुंबकम सिद्धांत यह एकांत था। व्यभिचार ऐसा बढ़ रहा है देख लो चाहे जहाँ, जैसा शहर अनुरूप उसके एक चकला है वहाँ। जाकर जहाँ हम धर्म धन खोते सदैव सहर्ष हैं, होते पतित कंगाल रोगी सैकड़ों प्रतिवर्ष हैं। वह कौन धन है दुर्व्यसन में हम जिसे खोते नहीं, उत्सव हमारे वार वधुओं के बिना होते नहीं। सर्वत्र ढोंढी पिट रही है अब उन्हीं के नाम की, मानो अधिष्ठात्री वही है अब यहाँ शुभ काम की। था शेष लिखने के लिए क्या इस अभागे को यही, भगवान भारतवर्ष की कैसी अधोगति हो रही।
यदि अंत हो जाता हमारा, यदि अंत हो जाता हमारा त्यागते ही शील के, तो आज टीके तो न लगते आर्य कुल को नील के। हावे तपोधन ऋषि कहाँ, संतान हम उनकी कहाँ, थी पुण्य भूमि प्रसिद्ध जो आज ऐसा आघ वहाँ। बस दीप से कज्जल सदृश निज पूर्वजों से हम हुए, वे लोक में आलोक थे पर हम निविड़तर तम हुए। वे लोक में आलोक थे पर हम निविड़तर तम हुए। नमस्कार, जय भारत, जय भारती।